जय कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। राधे कृष्ण राधे कृष्ण राधे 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 कृष्ण। ओम नमो नारायण, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। जय श्री कृष्ण, राधे राधे, जय माता दी, हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। देखिए, कोई भी जाप हो, चाहे नाम जाप हो या फिर मंत्र जाप हो, हर व्यक्ति, हर साधक यही चाहता है कि उसका जाप जल्दी सफल हो जाए या जल्दी सिद्ध हो जाए या फिर उसके जाप में ऊर्जा आना प्रारंभ हो जाए। किसी भी मंत्र का सिद्ध होना एक प्रकार की ऊर्जा का बढ़ना रहता है। वो आपकी ऊर्जा तपोबल के रूप में भी बढ़ सकती है, आध्यात्मिक ऊर्जा के रूप में भी बढ़ सकती है, या फिर आपके ऑरा में भी वो ऊर्जा प्रदर्शित होने लगती है, आपका ऑरा बढ़ने लगता है। देखिए, जब हम नाम जप करते हैं तो नाम जप भी मंत्र जप की तरह ही प्रभावी होता है। ऐसा नहीं होता है कि नाम जप अलग प्रभाव देता है और मंत्र जप ज़्यादा देता है और या नाम जप नहीं देता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो भी जप हम करते हैं पूरे विश्वास से, अगर हम कोई भी जप करते हैं, चाहे वो नाम हो चाहे मंत्र हो, उतना ही प्रभावी होता है जितना कि आप सोच सोचते हैं किसी भी मंत्र के बारे में। तो नाम जप अगर आप करते हैं तो कई बातें अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपका नाम जप जल्दी सिद्ध होने लगेगा, जल्दी से उसमें ऊर्जा आना प्रारंभ हो जाएगी। एक तो एक साधारण सी बात होती है जो ज़्यादातर साधक जानने ही लगे हैं, जो साधक हैं खासकर उन्हें तो पता ही होता है। जो नए नए व्यक्ति हैं जिन्होंने जाप कभी पहले किया नहीं था, अब करना चाहते हैं, उन्होंने ऐसा मन बनाया है कि जाप करना है, हो सकता है कि उन्हें इस बात की जानकारी ना हो कि जब भी कोई ग्रहण काल आता है, उस ग्रहण काल में, पूरे ग्रहण काल में अगर हम कोई भी मंत्र जाप या नाम जाप लगातार जपते रहते हैं तो वो मंत्र जल्दी से सिद्ध हो जाता है, वो नाम जाप जल्दी से सिद्ध हो जाता है, उसमें बहुत अधिक ऊर्जा आने लगती है। साधारण तौर पे अगर आप जाप करते हैं और ग्रहण काल में करते हैं तो दोनों में बहुत अधिक फ़र्क होता है। इसी प्रकार से कोई विशेष पर्व हो गया, होली हो, होली की रात हो गई, दिवाली की रात हो गई, शिवरात्रि हो गए, गुप्त नवरात्रि हो गए, साधारण नवरात्रि जो आते हैं वो हो गए, तो नवरात्रि में भी अगर आप कोई संकल्प लेके जाप करते हैं, अधिक संख्या का संकल्प लेते हैं कम समय में, जैसे इक्कीस हज़ार या ग्यारह हज़ार मंत्रों की बात कर रहे हैं, नाम जप के लिए आप तो ज़्यादा संकल्प लीजिए, सवा लाख का संकल्प लीजिए, क्योंकि नाम बहुत छोटा सा होता है, बहुत जल्दी जल्दी आप जाप कर सकते हो।
तो नाम जाप या मंत्र जाप आप जितना कर सकते हैं उस हिसाब से संकल्प लेके अगर आप जाप करते हैं नवरात्रि में तो उसका प्रभाव भी बहुत तेज़ी से बढ़ता है। आपका जाप सिद्ध होने लगता है, आपके जाप में ऊर्जा आने लगती है। ये एक तो ये तरीके हो गए। एक तरीका और भी होता है जिससे आपका नाम जाप जल्दी सिद्ध होने लगता है, वो होता है आप नाम लिखा करिए। एक सादी कापी खरीद लीजिए, सफ़ेद पन्ने की हो या फिर लाइनिंग वाली हो, उसमें जैसे भगवान राम के नाम का आप जाप करते हैं तो राम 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 करके ऐसे पूरा उस कापी को लिख लिख के भर दीजिए, छोटा छोटा सा, और लिखिए इतना कि कम से कम वो सवा लाख तो हो ही जाए। और वो जो किताबें होती हैं उनको आप विसर्जित कर सकते हैं गंगा नदी में या कोई भी पवित्र नदी हो जो आपके घर के आसपास, नदी नहीं है तो कोई नहर होगी, वहाँ पे भी आप विसर्जित कर सकते हैं, उसे जल में प्रभावित कर प्रवाहित कर दीजिए। तो इस प्रकार से अगर आप नाम जाप करते हैं तो जल्दी सिद्ध होता है। नाम जाप और जल्दी सिद्ध करने के और भी तरीके हैं, जैसे अगर ब्रह्म मुहूर्त में आप जाप करते हैं, ब्रह्म मुहूर्त में उठकर सुबह नाम जाप करते हैं तो वो भी बहुत जल्दी सिद्ध होता है। ब्रह्म मुहूर्त का काल एक ऐसा काल होता है जो देवों का काल भी कहा जाता है, अमृत बेला उसी समय को कहा जाता है। उस समय बहुत ही ज़्यादा जो ऊर्जाएं होती हैं, सकारात्मक ऊर्जाएं होती हैं, या ये कह सकते हैं दैवी शक्तियां होती हैं, वो अपने चरम पे होती हैं, बहुत ज़्यादा एक्टिव होती हैं। ऐसे में अगर हम कोई भी जाप करते हैं, नाम जाप तो छोड़ दीजिए, आप मंत्र जाप भी करते हैं तो वो भी बहुत तीव्रता से अधिक तेज़ी से बढ़ता है। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति से फेस टू फेस बात करना या किसी व्यक्ति से फ़ोन के ऊपर बात करना, दोनों में फ़र्क तो होता ही है। आप जितना अच्छा सामने से समझा सकते हो उतना आप फ़ोन पे नहीं समझा सकते। तो वैसे ही ब्रह्म मुहूर्त का काल होता है, उस समय जब देवी शक्तियाँ आपसे कांटेक्ट करती हैं या आप एक तरह से आपके आसपास होती हैं, जैसे आपके जो घर के देवता हो गए या जो दैवी शक्तियाँ आपकी मदद कर रही होती हैं, वो शक्तियाँ होती हैं। और ऐसे में अगर आप जाप करते हैं तो वो जाप सीधे सीधे उन तक पहुंचना शुरू हो जाता है। आपने देखा होगा जो साधु संत होते हैं, महात्मा होते हैं, जिन्होंने जाप का मार्ग पकड़ रखा है, जिन्होंने सांसारिक मोह माया छोड़ दी है, वो व्यक्ति आप देखना रात में ही साढ़े तीन चार बजे से ही उठ के नहाना धोना जाप में बैठ जाते हैं, लगातार जाप करते हैं। तो ये एक ऐसा समय होता है कि जब आप अपने जाप की ऊर्जा बहुत अधिक बढ़ा सकते हैं, और ख़ासकर अगर आप संकल्प लेके करते हैं तो उसका और अधिक प्रभाव होता है, क्योंकि संकल्प में आप बंध जाते हैं, एक नियम में बंध जाते हैं। और कोई भी दैवी शक्ति है, अगर आप नियम पूर्वक उसका पालन करते हुए कोई भी जाप करते हैं तो उस वो दैवी शक्तियाँ जल्दी से प्रसन्न होती हैं और आपके ऊपर अपनी कृपा बनाना शुरू कर देती हैं। तो अगर आप नाम जाप करना चाहते हैं, जैसे आपने पहले कभी नहीं किया है, तो जो भी आपके इष्ट देवता होते हैं, क्योंकि कभी-कभी हमारे दिमाग में ये आता है ना कि हम कौन से भगवान का नाम जाप करें, या फिर बहुत सारे लोगों के मन में ये रहता है कि हम कौन सा जाप करें। तो देखिए कौन सा मंत्र जाप करें, तो जिसको मंत्र जाप करना है और कोई मंत्र नहीं पता है कि हम किसका करें किसका ना करें, वो सिंपल तौर पे, साधारण तौर से भगवान भोलेनाथ का जाप करना शुरू कर सकते हैं। ओम नमः शिवाय बोलकर जाप कर सकते हैं। और जिन्हें आ, नाम जाप में रुचि है और नाम जाप करना चाहते हैं लेकिन उन्हें ये नहीं समझ में आता है कि किसका जाप करें, तो आप भगवान श्री कृष्ण का जाप कर सकते हैं, भगवान श्री राम का जाप कर सकते हैं, माता सीता का जाप कर सकते हैं, आप हनुमान जी के नाम का जाप कर सकते हैं, आप भोलेनाथ के नाम का जाप कर सकते हैं। जिन भी देवी देवताओं से आपका लगाव बहुत अधिक होता है, जिनके करीब आप बहुत ज़्यादा पहुंचना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि उनकी कृपा आपके ऊपर हो जाए, उन्हीं देवी देवताओं के नाम का जाप करिए। क्योंकि जो भी देवी देवता आपसे बहुत ज़्यादा जुड़े होते हैं वही आपको बहुत ज़्यादा पसंद भी आते हैं। ये भी हम आपको बता दें, कहीं ना कहीं उनकी एनर्जी आपकी एनर्जी से जुड़ रही होती है, जिसके कारण से आपको वो देवी देवता ज़्यादा पसंद आते हैं। तो ऐसे में अगर आप उनके नाम का जाप करते हैं तो जल्दी से ऊर्जा बढ़ती है। ऐसे ऐसे किसी के कहने पे जाप मत करिए, आप अपना जुड़ाव देखिए कि, कि आपका जुड़ाव किस देवी देवता के प्रति अधिक है। अगर उनके नाम का जाप करते हैं तो वो जल्दी से प्रभाव प्रभावी होता है। इसी प्रकार से मंत्र जाप में भी यही चीज़ है। जो भी मंत्र आपको बहुत अच्छा लगता है, देवी देवताओं जो बहुत अच्छे लगते हैं या बहुत जुड़ाव रहता है, उनके मंत्र का जाप करने से मंत्र की ऊर्जा तेज़ी से बढ़ती है। और नाम जाप में एक चीज़ और भी रहती है कि ज़्यादा अशुद्धियाँ नहीं होती। जैसे मंत्र, कुछ मंत्र बड़े भी हो सकते हैं और मंत्र संस्कृत भाषा में होता है, कभी-कभी हम बोल भी नहीं पाते, तो उसमें अशुद्धि होने के चांस रहता है। आशा ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट में जय माता दी, जय श्री कृष्णा, हर हर महादेव लिखिएगा।